Hello students, welcome to the new session of arithmetic. आज से हम एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम आज डिस्कस करने वाले हैं Permutation and Combination। तो इस टॉपिक को बेसिक से लेकर एडवांस तक, मतलब बेसिक सवाल, मॉडरेट, एडवांस, टफ, टफेस्ट, तो सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज हम इंट्रोडक्शन ऑफ पीएनसी यानी Permutation and Combination को जानेंगे। तो सबसे पहले पीएनसी पढ़ने के लिए या Permutation and Combination पढ़ने के लिए, बिकॉज इसमें जो इस्तेमाल होता है सबसे ज़्यादा फैक्टोरियल, उसको हम एक बार जान लेते हैं। तो फैक्टोरियल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो फैक्टोरियल्स डिफाइंड होता है होल नंबर्स के लिए ही, और अगर जैसे मैंने कहा n factorial, n, n minus one, n minus two and so on, three two one. Generally आपको फैक्टोरियल में मल्टीप्लाई का साइन नहीं दिखता है, डॉट मतलब मल्टीप्लिकेशन के लिए डॉट का इस्तेमाल करते हैं, but for just for the understanding हम उसे three into two into one भी या अगर मल्टीप्लाई के साइन के साथ भी पढ़ें तो डिफरेंस क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो अब ये जहां से भी ओपन होता है, जिस भी नंबर से होता है, वन सब्ट्रैक्ट करते हुए हमें वन तक आना होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने कहा कि तीन फैक्टोरियल, तो इसका मतलब तीन इंटू एक कम करेंगे, दो इंटू एक कम करेंगे, वन, तो क्या बन जाएगा ये सिक्स। इसी तरह से अगर मुझे फोर फैक्टोरियल बताना हो तो फोर थ्री टू वन कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर। इसी तरह से अगर मुझे फाइव बताना हुआ तो five four three two one, one twenty. यानी कुछ तो हमें फैक्टोरियल्स याद होने ही चाहिए। जैसे मुझे वन फैक्टोरियल वन होता है, जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है और वन फैक्टोरियल भी वन होता है। Two factorial two into one is two, three factorial three into two into one is six, four factorial four into three into two into one is twenty four, five factorial one twenty, six factorial seven twenty, eight fact eight कह रहा हूं मैं, पहले सेवन फैक्टोरियल देख लेते हैं हम। Seven factorial five zero four zero, eight factorial चालीस तीन सौ बीस, नाइन फैक्टोरियल three six two eight eight zero और टेन फैक्टोरियल इज तो एक से लेकर या आप कहें जीरो से लेकर टेन फैक्टोरियल्स तक हमें याद हो, जिससे जो भी अगर हमें फैक्टोरियल कहीं पर डायरेक्टली यूज करना है तो हम उसका इस्तेमाल कर पाएं। पहली चीज, फर्स्ट हमने डिस्कस किया कि फैक्टोरियल्स होते क्या हैं। सेकंड हमने डिस्कस किया कि जीरो टू टेन फैक्टोरियल्स का वैल्यू क्या है। तीसरे देख लेते हैं क्या हम किसी फैक्टोरियल को इन बिटवीन बीच में कहीं पर रोक सकते हैं क्या। जैसे मैंने कहा फाइव फैक्टोरियल, जैसे यहां लिखा हुआ भी है, तो अगर मैं फाइव को अलग करूं और जो ये बाकी का है, क्या मैं इसे फोर फैक्टोरियल लिख सकता हूं? आंसर तो 120 ही रहेगा। इसी तरह से अगर मैं फाइव को फाइव फोर थ्री टू वन ऐसे था, फाइव इंटू फोर को अगर मैं अलग करके ट्वेंटी इंटू, क्या इसको थ्री फैक्टोरियल कह सकते हैं? और अगर मैं इसको फाइव इंटू फोर ही रहने दूं, यानी आप जितने भी पॉइंट्स या जितना भी वैल्यू उसका निकाल लें उसके बाद वाले का फैक्टोरियल बना सकते हैं। जैसे टेन फैक्टोरियल है अगर, तो टेन इंटू नाइन फैक्टोरियल लिख सकते हैं। आपने कहा नाइन को भी बाहर ले लें तो ten into nine eight factorial. आपने कहा एट को भी अगर हम बाहर कर दें तो सेवन फैक्टोरियल। आपने कहा सेवन को भी अगर हम बाहर कर दें ten into nine into eight into seven six factorial and so on. तो जितना भी आप जहां भी जितना भी आप बाहर कर देंगे उसके बाद फिर फैक्टोरियल हम लगा सकते हैं। ठीक है, मैं चाहूंगा कि इसको नोट कर लें या स्क्रीनशॉट आप इसका कर लें। ठीक है, I hope आपने कर लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब फैक्टोरियल हमने जाना। अब फैक्टोरियल में जो मैंने कहा आपसे कि उसको इन बिटवीन कहीं पर रोकें तो किन सवालों में या किस तरह के सवालों में काम आएगा वो जरा देखते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पर मुझे seven factorial by ten factorial, और बेटर टू से मैं इसका रिवर्स अगर सॉल्व करूं, ten factorial by seven factorial solve करना है। ठीक है, इंक चेंज करते हैं। Ten factorial by seven factorial, तो मैं जानता हूं कि जब मैं टेन को ओपन करूंगा कभी ना कभी सेवन मिलेगा, तो ten into nine into eight into seven और नीचे भी सेवन है, तो मैं इसको डायरेक्टली कट कर सकता हूं। अदरवाइज मुझे क्या करना पड़ता, मुझे पहले टेन को वन तक लाना पड़ता and with the same case मुझे सेवन को वन तक लाना पड़ता। तो वो जो रिपीटेशन है उसको हटाने के लिए ऐसा करते हैं। विद सेम लॉजिक अगर twenty factorial by eighteen factorial solve करना है तो twenty into nineteen into eighteen factorial whole divided by eighteen factorial, तो कट जाएगा, <coughs> क्या बन जाएगा थ्री हंड्रेड एंड एट्टी। तो यहां तक बाय फार हमने ये जाना कि फैक्टोरियल्स को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। कुछ फैक्टोरियल की वैल्यूज जो डायरेक्टली याद करने को कही है वो भी हम याद करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको लिख लीजिएगा। चलिए, तो फैक्टोरियल जाना, फैक्टोरियल को कैसे इस्तेमाल करना है वो जाना, फैक्टोरियल को डिवाइड कैसे देना है एंड सो ऑन, वो सारी चीजें जान ली। अब आते हैं मुद्दे पे, अपने टॉपिक पे। तो Permutation एंड कॉम्बिनेशन जो टॉपिक के नाम भी हैं, तो वहाँ पे या वो क्या बताता है, इसको जानने के लिए एक एग्जाम्पल से हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मान लीजिए हमसे कहा जाता है तीन पर्सन्स हैं एबीसी, या तीन खिलाड़ी हैं एबीसी, इनमें से हमें दो को, इनमें से हमें दो को सिलेक्ट करना है, इनमें से हमें दो को सिलेक्ट करना है। तो एक ने कहा, एक पर्सन ने कहा कि देखिए ऐसा कर लेते हैं, ए को और बी को सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर किसी ने कहा नहीं, बी और ए को कर लेते हैं। तो भैया अगर दो पर्सन को चुनना ही है तो ए और बी और बी और ए वो सेम ही चीज रहेगी। तो इसका मतलब ये अलग-अलग तरीका नहीं हुआ। सेम वे बी और सी, सी और बी, ए और सी, सी और ए। तो एक ये क्योंकि आपस में इक्वल है, दो क्योंकि ये भी इक्वल है, और तीन क्योंकि ये भी इक्वल है। So in how many ways we can do this? तो हम अगर तीन में से दो को चुनना चाहते हैं तो ये हम तीन तरीके से कर सकते हैं। वहीं अगर सवाल ये होता कि हमारे पास तीन पर्सन्स हैं, कोई भी मान लीजिए टीम है, क्रिकेट टीम, हॉकी टीम, कोई भी, उसमें से दो हमें सेलेक्ट करने हैं आउट ऑफ एबीसी, नाम दे देता हूं मैं उनका। एक को हमें कैप्टन बनाना है और एक को हमें वाइस कैप्टन, ठीक है। इन तीन में से जिन दो को भी आप सिलेक्ट करेंगे, एक को हम कैप्टन बनाएँगे, एक को वाइस कैप्टन। तो मान लीजिए अब मैंने ए और बी को सिलेक्ट किया, ए को मैंने कैप्टन बना दिया और बी को क्या बना दिया, वाइस कैप्टन। वहीं किसी और ने कहा सर सिलेक्ट तो इन्हीं को करते हैं लेकिन कैप्टन बदल देते हैं। यानी इस केस में जब ए और बी था, सिलेक्ट की बात थी सिर्फ, उसके आगे कुछ नहीं करना था। तो अगर मैंने नाम दिए ए बी या बी ए तो that is a same thing. लेकिन अब पर्सन तो वही दो हैं, लेकिन एक बार ए कैप्टन है बी वाइस कैप्टन, एक बार बी कैप्टन है ए वाइस कैप्टन। तो अब ये दोनों बातें सेम नहीं है। With the same logic B और सी, सी और B, with the same logic A और सी, सी और A. So in how many ways, और जो ये टोटल जो ये सिनेरियोज जनरेट हुए तो ये कितना हुआ, सिक्स वेज। तो अब अगर हम दोनों तरफ देखें तो जो फर्स्ट था कि तीन पर्सन्स में से दो को सिलेक्ट करना था, ये था ओनली सिलेक्शन, और टेक्निकल टर्म्स में इसी को कॉम्बिनेशन कहा जाता है। टेक्निकल टर्म्स में इसी को कॉम्बिनेशन कहा जाता है। और यहाँ पे क्या था, सिलेक्ट एंड पोजीशन, और आप कह सकते हैं अरेंज। इसके भी एक शब्द आता है ऑर्डर्ड सिलेक्शन, शब्द आता है ऑर्डर्ड सिलेक्शन, और टॉपिक के नाम के हिसाब से इसको क्या कहते हैं, Permutation.
तो जहाँ बात होती है सिलेक्शन की उसे कहते हैं कॉम्बिनेशन, जहाँ बात होती है सिलेक्ट एंड अरेंज उसे कहते हैं permutation. अब इनके कुछ फॉर्मूलाज भी होते हैं, किसके? Permutation के और कॉम्बिनेशन के। तो permutation का होता है एन पी आर, एन का factorial whole divided by N minus R का फैक्टोरियल। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि पहले हमने फैक्टोरियल्स क्यों पढ़े, क्योंकि जब फॉर्मूला हमने डिस्कस करना होगा तो फैक्टोरियल काम आएगा। तो एन क्या होता है? टोटल डिस्टिंक्ट थिंग्स, कितनी चीजें आपके पास अवेलेबल हैं और सब अलग होनी चाहिए। एंड are क्या होता है? सेलेक्टेड डिस्टिंक्ट थिंग्स। आर की जो वैल्यू होती है वो जीरो से लेकर एन के बीच में ही लाई करेगी और किसी की भी वैल्यू नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती। तो अभी जो हमने सवाल बनाया है उसमें हमें तीन में से दो पर्सन्स को सिलेक्ट करके अरेंज करना था। तो क्या बनेगा? तीन का फैक्टोरियल तीन माइनस दो का फैक्टोरियल, तो तीन का factorial divided by one factorial, तीन फैक्टोरियल सिक्स होता है, वन फैक्टोरियल वन होता है। तो अभी आपने देखा भी छह ये तरीके हैं। तो हम डायरेक्टली इसका इस्तेमाल करें। अगेन अगर मुझे एनसीआर लगाना हो तो क्या होता है? N factorial divided by R factorial N minus R factorial, ठीक है। तो अब यहां पे मुझे तीन में से दो को सिलेक्ट करके रखना था, तो तीन factorial divided by two factorial और वन फैक्टोरियल। एन की जगह मैंने तीन, आर की जगह मैंने दो रख दिया। तो तीन फैक्टोरियल क्या होता है? Six, two factorial two, one factorial one. तो कितने तरीके आ गए? तीन। तो ये वही तीन वेज थे, ठीक है। तो अगर हमें सेलेक्ट करके अरेंज करना है it becomes a permutation. अगर <coughs> सॉरी, और सिर्फ हमें सेलेक्ट करना है it is a combination. अब इन दोनों के बीच में एक रिलेशन भी होता है <coughs> एनपीआर और एनसीआर के बीच में, तो वो क्या होता है उसको भी जरा जान लेते हैं। एनपीआर होता है एनसीआर इंटू आर फैक्टोरियल, यानी अगर हमें कुछ चीजें अरेंज करनी है तो पहले उन्हें सेलेक्ट कर लें और जितना भी सेलेक्ट किया है फिर उसे अरेंज कर दें, ठीक है। स्पेस नहीं है तो एक बार इसका मैं चाहूँगा कि आप लिख लें या स्क्रीनशॉट कर लें, ठीक है। I hope आपने कर लिया। आगे बढ़ते हैं। तो मैंने ये कहा कि अगर हम अरेंजमेंट करें, जैसे अभी था कि तीन में से हमें दो को ही चुन के और कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना था, तो पहले मैंने कहा तीन में से दो को सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर जितनों को चुना उन्हीं को अरेंज कर देते हैं। तो थ्री सी टू क्या बन जाएगा? तीन factorial, two factorial, one factorial into two factorial, तो कितना आ जाएगा ये? सिक्स। तो ये रिलेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कहीं पे भी अगर लगे। N P R N C R R factorial, ठीक है जी। N P R is equals to N C R into R factorial. इसको भी कर लें नोट डाउन, आई होप कर लिया आपने। आगे बढ़ जाते हैं। तो बाय फार हमने ये जाना कि फैक्टोरियल्स क्या होते हैं, how to simplify and solve the factorial. 0 to 10 तक जो फैक्टोरियल्स हैं उनकी वैल्यू हमें याद होनी चाहिए। इसके साथ साथ हमने ये जाना कि what is the difference between permutation and combination. Permutation is a ordered selection, जहां चीजें चुनकर किसी बिहाफ पे अरेंज करनी है, that is permutation. जहां सिर्फ हमें सिलेक्ट करना है, that is a combination. यानी where the order does not matter, किस ऑर्डर में चीजें रखी जानी है, किस ऑर्डर में चीजें रखी गई हैं, तो वो सिलेक्शन होता है। जहां ऑर्डर मैटर करता है it becomes a permutation. एक और चीज हम देख लेते हैं, कंसेप्ट होता है एंड और का। Concept of and, MNP rule एक पढ़ेंगे, वो इस पर डिपेंड करता है। एंड होता है मस्ट कंडीशन, मस्ट मतलब नो चॉइस, ठीक है। उसी तरह से जो और है, और बताता है आपको अल्टरनेट, अल्टरनेट आपको बताता है चॉइस, यानी जहां आपको चॉइस मिलेगी वहां पे और, जहां आपको मस्ट मिलेगा वहां पे एंड। तो एंड इसको सिंबॉलिकली मल्टीप्लाई से अलग करते हैं और इसको सिंबॉलिकली प्लस से अलग करते हैं, ठीक है। ये हमें पता हो कि एंड को मल्टीप्लाई से अलग करेंगे एंड और को प्लस से अलग किया जाएगा, ठीक है। अब ये कंसेप्ट क्या होता है जब ये हम देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक पर्सन है, उसके पास दो ट्राउजर्स हैं, दो जीन्स हैं, दो शर्ट हैं, दो टी शर्ट्स हैं। एक काम करते हैं, कुछ बदल देते हैं, सब कुछ दो ही दो हो गया, ठीक है। इसको मान लेते तीन कर देते हैं, इसको चार कर देते हैं, इसको एक कर देते हैं। सवाल ये पूछता है आपसे, in how many ways the person can dress up, वो जो पर्सन है वो किस तरह से या कितने तरीकों से तैयार हो सकता है, ठीक है। अब अगर उसने ट्राउजर उठाया और जीन्स, तो फिर हमने एक आप कहें कि, आ, लॉजिकल अप्रोच के साथ भी थोड़ा सा देखना है कि अगर उसने ट्राउजर पहना तो जीन्स नहीं पहनेगा, या जीन्स पहनेगा तो ट्राउजर नहीं। So we can say that इन दोनों के बीच में जब उसे सेलेक्ट करना है तो कंडीशन क्या बनेगी, और कि भाई या तो वो ट्राउजर को सेलेक्ट करेगा या वो जीन्स को। उसी तरह से अगर आप कहें शर्ट शर्ट और टी शर्ट, तो इसके बीच में भी अगेन और होगा। अब अगर, अगर आप कहें कि सर ऐसा हो सकता है वो पहले टी शर्ट डाल दे फिर उसके ऊपर शर्ट पहन ले, तो इस तरह के कॉम्बिनेशन अगर आप सवाल के पर्सपेक्टिव या माध्यम से जाएँ तो नहीं हमने करना, मतलब या शर्ट या टी शर्ट, तो इन दोनों के बीच में भी चॉइसेस हैं। लेकिन जब आप अपर पोर्शन और लोअर पोर्शन में जब आपने सेलेक्ट किया कि शर्ट या टी शर्ट, इन दोनों के बीच में क्या होगा, तो आपको पता चलेगा एंड, आपको पता चलेगा एंड। तो इस तरह से हमने एंड और को हमने एक बार डिफ्रेंशिएट करना है, चीज़ों को जानना है कि भाई कहाँ पे क्या कितना है। अब जैसे मान लीजिए जो ट्राउजर्स हैं, आपके सर जो दो ट्राउजर्स हैं, हो सकता है एक ब्लू एक ब्लैक हो, समझा, जीन्स भी ब्लू ब्लैक रफ या रग्ड जो भी आप कहते हैं। Shirt again it can also be classify on the basis of colour, white colour भी वाइट ही चुन लेते हैं, blue red black. Again combination wise नहीं जाएँगे जैसा उसका अगर ब्लैक ट्राउजर चुना तो ब्लैक शर्ट नहीं चुनेगा या ऐसा कॉन्ट्रास्ट, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। Similar T shirt red से द रेड। तो अब जब बात आई ट्राउजर की, तो भाई वो ये कहता है कि यार देखो, या तो ब्लू वाले को चुने लेते हैं, एक ब्लू ट्राउजर है उस पर, एक ब्लैक। तो how many choices do have for trousers? Two choices. Jeans के लिए कितनी है? तीन। शर्ट के लिए चार, टी शर्ट वन, ठीक है जी। तो जो और है उसके बीच में क्या आ जाएगा? प्लस, एंड है मल्टीप्लाई। तो टोटल ये पाँच चॉइसेस हैं और ये भी पाँच है। So in how many ways he can dress up? 25 ways. अगर आप कहें सर वो 25 वेज अगर हमें लिखने हो, जानने हो, तो क्या उसका किस तरह से उसका इंटरप्रिटेशन देख सकते हैं। तो मान लीजिए उसने ब्लू ट्राउजर के साथ वाइट शर्ट पहनी है, इसी तरह से ब्लू ट्राउजर के साथ उसने ब्लू शर्ट पहनी है, ब्लू ट्राउजर के साथ उसने रेड शर्ट, इसके साथ ब्लैक शर्ट और ब्लू ट्राउजर के साथ उसने रेड शर्ट पहनी है। सो ये वो पाँच हैं। इसी तरह से ब्लू की जगह आप क्या डाल दें? ब्लैक ट्राउजर, राइट साइड को कांस्टेंट रखिए, फिर ब्लू जीन्स ये constant, black jeans constant, rugged jeans constant. तो यू हैव दैट या दोज 25 कॉम्बिनेशंस जो आपको यहाँ पे मैंने डायरेक्टली बताए, ठीक है। सो बाय फार हमने सेशन में क्या-क्या जाना, फैक्टोरियल्स क्या होते हैं, कौन-कौन से फैक्टोरियल की वैल्यूज हमें याद हो, फैक्टोरियल को बीच में कैसे रोक सकते हैं, फैक्टोरियल को सिंप्लीफाई एंड सॉल्व कैसे कर सकते हैं। इसके साथ हमने ये जाना कि Permutation और कॉम्बिनेशन जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है कि कहाँ पे सिलेक्शन कहाँ पे ऑर्डर्ड सिलेक्शन।
Combination is a selection, permutation is a ordered selection, ठीक है। एंड और का कंसेप्ट भी हमने देखा, इसको नोट कर लें एक बार, आई होप आपने किया स्क्रीनशॉट। अब जो भी टोटल जो हमारा टॉपिक है permutation, जिसको ऑर्डर्ड सिलेक्शन या जिसको अरेंजमेंट भी कहते हैं, सिमिलर जो कॉम्बिनेशन है जिसको सिलेक्शन कहते हैं। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं या स्टार्ट करेंगे, आप ऐसा कह सकते हैं, अरेंजमेंट के साथ। तो पहले हम अरेंजमेंट किसका करेंगे? पहले हम अरेंजमेंट करेंगे डिजिट्स का, और उनके साथ क्या बनेंगे? नंबर्स। डिजिट को आगे पीछे करने से नंबर्स बनते हैं। फिर हम अरेंजमेंट करेंगे लेटर्स का, उससे क्या बनते हैं? शब्द, वर्ड्स बनेंगे। फिर हम अरेंजमेंट करेंगे पर्सन्स का, और अंत में हम अरेंजमेंट करेंगे ऑब्जेक्ट्स का। सो आप मिला जुला कर ये कह सकते हैं दैट इज अ मेन और major portion of a arrangement, जिसको आप ऑर्डर्ड सिलेक्शन, जिसको आप permutation कह सकते हो, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें कॉम्बिनेशन की या सिलेक्शन की, तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे या देखेंगे। तो इसमें हम एक फेज देखेंगे ज्योमेट्रिकल शेप्स का, कि वहाँ पे डायगोनल, ट्रायंगल, रेगुलर पॉलीगन्स के डायगोनल और कितने ट्रायंगल बन सकते हैं, कितनी लाइनें बन सकती हैं, वो सारा फेज देखेंगे। इसके साथ साथ हम यहाँ पे कमिटी बेस्ड क्वेश्चंस जो होते हैं वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो अगेन ये मेजर मेजर पार्ट है किसका? कॉम्बिनेशन का। सो, अपने अगले सेक्शन में हम अरेंजमेंट पढ़ेंगे किसका? डिजिट्स का, उसके साथ क्या बनाएंगे? नंबर्स। तो ये इंट्रोडक्शन पार्ट है permutation कॉम्बिनेशन का। कहीं भी डाउट हो तो एक बार सेशन को दोबारा देखें, हर चीज़ आपको समझ में आसानी से आ जाएगी। Thank you.